Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। आज की हमारी टेस्टी रेसिपी है khasta urad dal ki kachori. अब बारिश का मौसम हो और कचौरियाँ ना बने ये तो कभी हो ही नहीं सकता। तो इसके लिए हम बनाएंगे urad dal ki kachori. तो यहाँ पे मैंने 2 कप urad dal को 2-3 बार अच्छे से वॉश कर लिया है। उसके बाद हम इसको 2-3 घंटे के लिए भिगोने के लिए छोड़ेंगे और urad dal को 2-3 घंटे भिगोना इज़ इनफ। और ये देखिए अच्छे से ये फूल गई है, आप इस तरीके से तोड़कर देख सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, इसका हमें एक कोर्स पाउडर पेस्ट बनाना है, पाउडर नहीं पेस्ट बनाएंगे। पानी अच्छे से हमने निकाल दिया है, पानी बहुत कम यूज़ करेंगे। तो इसको अच्छे से हम पीसेंगे। तो जब तक हम दाल पीसेंगे पहले आटा लगा के रख देते हैं। तो यहाँ पे मैंने, उम, इक्वल प्रोपोर्शन में गेहूं का आटा और मैदा लिया है। तो आप जितना बना रहे हैं उस अकॉर्डिंग ले लें। मैंने 4-4 कप लिए हैं और नमक और ajwain इसमें डालेंगे। ajwain थोड़ा मैंने क्रश करके डाला है ताकि अच्छे से इसका फ्लेवर आए और काफ़ी अच्छी लगती हैं ajwain के फ्लेवर में। जो भी हम पूरी या kachori समोसा कुछ भी बनाते हैं तो उससे क्या होता है, पेट में भी गड़बड़ नहीं होती। और अब हम इसमें डालेंगे तेल। तो मोयन के लिए इसमें तेल डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे हम। और फिर क्या होगा ना, इससे मतलब कितना डालना है उसका अंदाज़ा कैसे लगेगा आपको, तो वो भी मैं अभी आपको बताऊंगी। तो अच्छे से तेल थोड़ा-थोड़ा डालते जाएं और आप देखेंगे कि जब आप इसको मुट्ठी में लेंगे तो ऐसे एक शेप आ जानी चाहिए। और मतलब इतनी भी ज़्यादा शेप नहीं कि वो एकदम ही लड्डू बन जाए, बट वो एकदम से ही ना बिखर जाए, ऐसा शेप हो, तो वैसा सा आपको मोयन देना है। तो उससे ये काफ़ी अच्छी खस्ता बनेंगी। तो थोड़ा-थोड़ा तेल मैं डालते जाऊंगी इसमें और मैं आपको बताते जाऊंगी कि ढंग से ये मोयन जो है वो लगा या नहीं। तो देखिए इस तरीके से, ये देखिए, तो थोड़ा सा तेल और मैं डालूंगी इसमें और I think वो इनफ होगा। ये देखिए इस बार काफ़ी अच्छा है। अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसको, आ, अच्छे से गूँथेंगे। थोड़ा सा तेल मेरे पास एक्स्ट्रा था <laughs> कटोरी में तो मैंने वो भी डाल दिया, बट कोई उसमें टेंशन वाली बात नहीं है। इतने सारे आटे में 2 बूंद तेल की ओर चली जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और ये अच्छे से हो चुका है। और अब हम इसमें डालेंगे पानी और अच्छे से हम इसको गूँथ लेंगे। तो बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं गूँथा है मैंने, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं गूँथा है। बस ऐसा है कि वो आराम से आपकी जो कचौड़ियाँ हैं वो हाथ से ही बन जाएंगी। आप चाहें तो बेलन का यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे बेलन यूज़ नहीं करा था। और ये देखिए हमारी urad dal का ऐसा कोर्स पाउडर वो पेस्ट मैंने बना लिया।
सॉरी, मुझे पाउडर ही ज़्यादा आ रहा है नाम, बट ये पेस्ट है, पाउडर नहीं है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब urad dal का जो हमने पेस्ट बनाया है उसको पकाएंगे। तो तेल में मैंने डाल दिया है थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी हम हींग भी डालेंगे इसमें। हींग का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है urad dal की कचौड़ियों में, तो ये हींग हमने डाल दी है। और इसके साथ ही मैं डालूँगी इसमें besan. तो besan से क्या होगा कि ये जल्दी ख़राब नहीं होती कचौड़ियाँ, आप इसको सात आठ दिन आराम से खा सकते हो। और इसको अच्छे से हम भूनेंगे। तो besan जब तक नहीं भून जाता तब तक हम इसको इस तरीके से चलाते हुए भूनेंगे और काफ़ी मतलब अच्छा फ्लेवर आएगा इससे भी और काफ़ी अच्छी लगेंगे खाने में। ये देखिए besan जो है वो भुन गया है और भुनने के बाद ये देखिए इस तरीके से तेल इसने छोड़ना शुरू किया है, तो ये थोड़ा गीला गीला हो गया है। और अब हम इसमें डाल देंगे urad dal का जो हमारा पेस्ट था वो, और इसको भी हमें कम से कम सात आठ मिनट एकदम लो फ्लेम पर हमें पकाना है और चलाते हुए पकाना है, अदरवाइज़ ये चिपकने लगेगा कढ़ाई में। तो आपको लगातार इसको चलाते हुए ही पकाना है। और जब ये पक जाएगा तो एकदम ड्राई ड्राई सा हो जाएगा। इसका सारा मॉइस्चर जो है वो हमें निकालना है, क्योंकि अगर इसमें मॉइस्चर रहेगा तो ये जल्दी ख़राब हो जाएंगी, ज़्यादा दिन तक टिकेंगी नहीं। आ, वैसे तो ज़्यादा दिन तक कोई छोड़ता भी नहीं है, हाथों हाथ ये खा लेते हैं लोग <laughs> बट फिर भी अगर बच जाती हैं तो भी ये आराम से आपके चल जाएंगी, ख़राब नहीं होंगी। और ये देखिए थोड़ा ड्राई सा हो गया है ये, मतलब हो चुका है, पक पक गया है अच्छे से, urad dal अच्छे से पक गई है। तो अभी इसमें डालेंगे हम क्रश करा हुआ धनिया, सौंफ एक एक चम्मच ली है मैंने इसमें, और थोड़ा सा हम डालेंगे चिली पाउडर। तो आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं या तो आप चख लें इसको। यहाँ पे मैंने तीन चम्मच के बराबर डाली हैं, आधा चम्मच मैंने डाला है हल्दी पाउडर और इसमें नमक हम डालेंगे और इन सबको हम अच्छे से मिला देंगे। और इसके साथ ही खटाई के लिए मैं इसमें डालूँगी अमचूर और नींबू, दोनों ही मैं डालूँगी। नींबू से भी ये इसकी जो सेल्फ़ लाइफ है वो बढ़ जाती है, क्योंकि उसमें अच्छा साइट्रिक एसिड होता है और अच्छे से वो इसको टिकाए रखेगी। ये देखिए अच्छे से हमने मिला दिया है। अब हम इसमें डालेंगे आमचूर पाउडर और नींबू का रस। तो एक एक चम्मच मैंने डाला है। उसके बाद अगर आपको कम लगता है, आपको ज़्यादा अच्छी खटाई चाहिए तो आप और डाल सकते हैं। एक बार टेस्ट करके देख सकते हैं आप कि आपको जो नमक आपने डाला है या आपको कितना तीखा चाहिए, उस अकॉर्डिंग आप एक चम्मच से इसको टेस्ट करके फिर और डाल सकते हैं अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो। और बस अच्छे से इसको मिला देंगे और इसको ठंडा करके फिर हम यूज़ करेंगे। ये देखिए बड़ी ही टेस्टी सी लग रही है ऐसे ही दिखने में। अब इसको हम ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम बनाएंगे कचौड़ी। तो जब तक ये ठंडी हो रही है हम आटे को तैयार कर लेते हैं। तो आटे को अच्छे से आपको नीड करना है इसको इस तरीके से, तो बहुत अच्छा आपका सॉफ्ट डो बन जाएगा। और बस ये देखिए तैयार है आपका डो। एक छोटा सा लोया आप लेंगे और इसको अच्छे से हाथों की सहायता से या फैला लें और उसके बाद इसमें भर लें अपना stuffing जो आपने दाल की बनाई है। ये इतना मतलब ऐसा है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, बट इजीली आपसे हाथ से ही आप कर सकते हो इसको। बेलन की कोई ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी आप बेलन से बेलना चाहते हो तो आप कर सकते हो। और ये देखिए इस तरीके से बंद कर दें और अच्छे से इसको हाथों के बीच में दबाते हुए हम kachori बना लेंगे। और बहुत ज़्यादा मतलब khasta, बहुत ज़्यादा टेस्टी वाली कचौड़ियाँ बनकर तैयार होंगी यहाँ पे, तो ज़रूर ट्राई करें इस rainy season और मुझे बताएं आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। आई I mean mean, मेरी तो नहीं है <laughs> क्योंकि ये ऑलरेडी काफ़ी फेमस रेसिपी है और मैंने भी इसको ट्राई किया है आपके साथ शेयर करने का। तो प्लीज़ मेरे एफ़र्ट को थोड़ा सा सपोर्ट करें मुझे और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मैं और आपके लिए ऐसी ही अच्छी अच्छी अलग अलग जगह की रेसिपीज़ आपके साथ शेयर कर सकूं, आपके बीच ला सकूं उनको। और ये देखिए दूसरी हमारी kachori भी इसी तरीके से तैयार है। तो हम ऐसे ही सारी कचौड़ियाँ बना लेंगे, उसके बाद हम इनको फ्राई करेंगे। तो ये हमारी छः कचौड़ियाँ बन गई हैं। इनको चलिए अब जल्दी से मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। तो ये तेल हमारा गर्म हो चुका है और इसमें हम डालेंगे kachori. तो ये आपको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही पकानी है। अगर हाई फ्लेम कर दोगे तो बाहर से जल जाएंगी, अंदर से बिल्कुल नहीं पकेंगी। तो आपको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही रखना है, हाई बिल्कुल नहीं करना है। थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट बोलते हैं ना सब्र का फल मीठा होता है, तो सब्र का फल इस बार नमकीन होने वाला है। अगर आप सब्र रखोगे तो बहुत ज़्यादा अच्छी बन जाएंगी। और आप देखोगे जैसे ही ये पक गई हैं, फुली फुली सी कचौड़ियाँ ऊपर तेल पे तैरने लगी हैं। इसी से आप समझ जाएंगे कि ये पक गई हैं अच्छे से अंदर तक, इसीलिए ये तेल पे तिर रही हैं। तो बस इनको और थोड़ा सा क्रिस्पी करने के लिए थोड़ा सा और हम बना लेंगे, आई I mean पका लेंगे और बस फिर इनको सर्व करेंगे। अगर आप चाहें तो इनको चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, या फिर मैंने आलू की रेसिपी भी आपके साथ शेयर की है, आलू की सब्ज़ी की, तो उसके साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। ये देखिए हम निकाल लेंगे इसको और ये बहुत ही khasta कुरकुरी हमारी कचौड़ियाँ जो हैं वो बनकर तैयार हैं। तो प्लीज़ मुझे बताएं ये आपको कैसी लगी, मेरा ये एफ़र्ट कैसा लगा, आपको अच्छी लगी कि नहीं, आपको बनाने के बाद आपकी कचौड़ियाँ <laughs> कैसी बनी थी, प्लीज़ मेरे साथ मेरे साथ शेयर ज़रूर करें। और अगर अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक करें और वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए दिखने में कितनी अच्छी लग रही है ना, खाने में भी बहुत अच्छी हैं। तो thank you for watching my video.